ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, सफला एकादशी, पौष मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को सफला एकादशी कहा जाता है और जैसा कि नाम से ही पता चलता है, समस्त कार्यों में सफलता दिलाने वाली एकादशी। तो इस व्रत को धारण करने से और भगवान श्री हरि विष्णु की विधि विधान से पूजा आराधना करने से समस्त प्रकार के कार्यों में आपको सफलता मिल जाती है। और हाँ, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि आप 5000 साल तक कोई भी व्रत धारण करते हैं, उससे जो भी फल प्राप्त होता है उससे कहीं अधिक फल प्राप्त होता है मात्र सफला एकादशी का व्रत धारण करने से। तो बहुत ही श्रेष्ठ होता है सफला एकादशी का व्रत धारण करना। तो अगर आप ये व्रत धारण करते हैं अत्यंत ही श्रेष्ठ है, लेकिन अगर आप किसी भी कारणवश व्रत नहीं कर पाते हैं एकादशी का, तो भी आज के दिन आपको भगवान श्री हरि विष्णु की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए और भगवान श्री हरि विष्णु के नाम का, मंत्र का अधिक से अधिक स्मरण करना चाहिए। और हाँ, जैसे कि आप एकादशी का व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो आज के दिन आपको तामसिक चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, जैसे कि लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा, इन चीज़ों का त्याग कर दीजिए, चावल का त्याग कर दीजिए और भगवान श्री हरि विष्णु की भक्ति प्राप्त करने के लिए, उनकी प्रसन्नता के लिए सिर्फ पूजा आराधना भी अगर आप कर लेते हैं तो इतने मात्र से ही भगवान श्री हरि विष्णु की असीम कृपा आपको प्राप्त हो जाती है। और बिना सफला एकादशी का व्रत किए भी सिर्फ पूजा करने मात्र से ही भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से आपको आपके कार्यों में सफलता मिलती है। तो आज की वीडियो में आप जानेंगे कि सफला एकादशी का व्रत साल 2022 में कब रखा जाएगा, एकादशी की तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, व्रत हमें कब धारण करना है और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा, पारण करने का शुभ मुहूर्त क्या होगा, मतलब व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त क्या होगा और आज के दिन हमें किस प्रकार से भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए, किन वस्तुओं का दान करना चाहिए, कौन सी वस्तुएं भगवान श्री विष्णु को अर्पित करें और किन मंत्रों का जप करें जिससे कि भगवान श्री विष्णु की कृपा से हमारे व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो और जिस भी मनोकामना से हम व्रत धारण कर रहे हैं या बिना व्रत किए भी पूजा कर रहे हैं वो हमारी मनोकामना पूर्ण हो, इसके लिए आज विशेष क्या करना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि एकादशी की तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है और सफला एकादशी का व्रत हमें किस दिन धारण करना है। देखिए, पौष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि 19 दिसंबर को प्रारंभ हो रही है, मतलब 19 दिसंबर सोमवार को सुबह तीन बजकर बत्तीस मिनट पर प्रारंभ होगी।
और समाप्त हो रही है 20 दिसंबर को सुबह दो बजकर बत्तीस मिनट पर। और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि एकादशी का व्रत हमेशा सूर्योदयकालीन तिथि में ही धारण किया जाता है, तो सूर्योदयकालीन तिथि हमें एकादशी की प्राप्त हो रही है 19 दिसंबर को सोमवार के दिन। इसलिए सोमवार को 19 दिसंबर को सफला एकादशी का व्रत धारण किया जाएगा। और बात करेंगे कि पारण हमें कब करना है, मतलब व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त क्या है, लेकिन इससे पहले जानते हैं कि व्रत के नियम क्या होते हैं और पूजा विधि क्या होती है। देखिए, अगर आप एकादशी का व्रत धारण करना चाहते हैं तो दशमी तिथि के दिन से ही नियम प्रारंभ हो जाते हैं। दशमी तिथि के दिन आपको सात्विक भोजन लेना चाहिए। दशमी तिथि के दिन तामसिक भोजन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, जैसे कि लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा, इन चीज़ों का त्याग करना चाहिए। इसके साथ ही मसूर की दाल का सेवन नहीं करना चाहिए। गाजर, मूली, बैंगन, साग, टमाटर, ये सभी चीज़ें भी दशमी तिथि के दिन हमें नहीं ग्रहण करनी चाहिए अगर हमें एकादशी का व्रत धारण करना है तो। और हाँ, दशमी तिथि के दिन आप चावल भी मत खाइए, क्योंकि एकादशी का व्रत धारण करने से पहले चावल नहीं खाना चाहिए। इसके बाद जैसे सूर्यास्त के बाद आप अन्न का सेवन नहीं कर सकते हैं, मतलब भोजन नहीं कर सकते हैं, नमक नहीं खा सकते हैं, इसलिए अगर आप कुछ खाना चाहते हैं तो सूर्यास्त होने से पहले ही भोजन कर लीजिए। वैसे दशमी तिथि के दिन शास्त्रों के अनुसार एक आहार करना चाहिए, मतलब सिर्फ एक ही बार आहार लेना चाहिए। तो जैसी भी आपकी शारीरिक क्षमता हो आप देख सकते हैं, लेकिन इतना जरूर ध्यान रखिए कि शाम को सूर्यास्त होने के बाद आप भोजन नहीं करेंगे और ना ही आप नमक का सेवन करेंगे। शास्त्रों के अनुसार भूमि पर शयन करना चाहिए और ब्रह्मचर्य का पूर्ण रूप से पालन करना चाहिए। और अगले दिन मतलब एकादशी के दिन आप प्रातःकाल जल्दी उठिए, घर के सभी कार्यों से निवृत्त होकर, शौचादि क्रिया से निवृत्त होकर स्नान कर लीजिए, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। उसके बाद अपने घर के मंदिर में भगवान श्री हरि विष्णु की विधि विधान से पूजा कीजिए। अगर आप व्रत धारण करना चाहते हैं तो अपने हाथ में जल और पुष्प लेकर और भगवान श्री हरि विष्णु के सामने संकल्प लीजिए कि आज आप सफला एकादशी का व्रत धारण कर रहे हैं। और हाँ, अगर आप किसी मनोकामना के निमित्त ये व्रत धारण कर रहे हैं तो अपनी मनोकामना भी भगवान श्री हरि विष्णु से कहिए और उनसे पूर्ण करने के लिए प्रार्थना कीजिए। व्रत में, पूजा पाठ में जाने अनजाने कोई गलती हो जाती है तो उसके लिए क्षमा प्रार्थना कर लीजिए। और अब आपका व्रत प्रारंभ हो जाता है। इसके बाद आप विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करेंगे। जैसे कि अगर आपके पास शालिग्राम की शिला हो या लड्डू गोपाल जी हो या भगवान श्री हरि विष्णु का कोई भी विग्रह हो, मूर्ति हो, तो आप उनका अभिषेक कर सकते हैं। मूर्ति ना हो तो आप फोटो की भी पूजा कर सकते हैं। और एकादशी के दिन संभव हो तो स्वयं भी पीले वस्त्र धारण करने चाहिए और भगवान श्री हरि विष्णु को पीले वस्त्र अर्पित करें। पीले पुष्पों से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करनी चाहिए। और हाँ, भोग किस वस्तु का लगाना चाहिए, तो देखिए भगवान श्री हरि विष्णु को भोग अर्पित करते समय आप चाहें तो पीले फलों का भोग अर्पित कर सकते हैं या जो भी ऋतु फल, मतलब जो भी फल इस समय मौसम में आपको बाजार में मिल जाते हैं उनमें से कोई सा भी फल लाकर भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित कर सकते हैं।
पांच प्रकार के फल भी आप चाहें तो भगवान श्री विष्णु को अर्पित कर सकते हैं। और इसके अलावा सफ़ेद मिठाई का भोग लगा सकते हैं आप। आप चाहें तो मखाने की खीर बनाकर भी भगवान को भोग अर्पित कर सकते हैं। और अगर आपके पास ये सभी चीज़ें उपलब्ध नहीं है तो ऐसे में आपके पास जो भी चीज़ उपलब्ध हो, जैसे कि शक्कर, गुड़, इनमें से कोई भी चीज़ का भोग भगवान को अर्पित कर सकते हैं। तो हम अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार जो भी चीज़ें भगवान को अर्पित करते हैं, भगवान उसे स्वीकार करते हैं। और विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा करने के बाद वहीं बैठकर कम से कम 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप चाहें तो भगवत गीता का पाठ कर सकते हैं, गजेंद्र मोक्ष का पाठ कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर सकते हैं। देखिए, अगर आप सुबह इन मंत्रों का जप नहीं कर पाते हैं, मतलब सुबह आपके पास इतना अधिक समय नहीं है कि आप बहुत अधिक मंत्र जप कर पाएँ या फिर कोई पाठ कर पाएँ, तो आप दिन में भी कर सकते हैं, शाम को भी कर सकते हैं और रात्रि में भी कर सकते हैं। एकादशी का पूरा दिन भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित होता है और शास्त्रों के अनुसार अगर हम रात्रि में जागरण करके पूजा करते हैं, कोई भी भजन कीर्तन करते हैं, मंत्रों का जप करते हैं, कोई पाठ करते हैं, तो इसका फल कई गुना होकर हमें प्राप्त होता है। इसलिए एकादशी की रात्रि विशेष होती है। अगर मान लीजिए आपके पास दिन में समय नहीं है तो आप रात्रि में जितना अधिक समय हो आपके पास जागकर और भगवान श्री विष्णु के नाम का, मंत्र का और पाठ का स्मरण कीजिए, भजन कीर्तन करते हुए रात्रि जागरण कीजिए, तो इससे क्या होगा, इससे आपके व्रत का संपूर्ण फल भी आपको प्राप्त होगा। और आप जिस भी मनोकामना से व्रत धारण कर रहे हैं या बिना व्रत किए भी पूजा कर रहे हैं और इस प्रकार से रात्रि जागरण कर रहे हैं, तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। तो एकादशी के पूरे दिन अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी समय आप मंत्र जप कर सकते हैं, नाम जप कर सकते हैं या फिर कोई भी पाठ कर सकते हैं। और अब बात करें कि अगर आप व्रत धारण कर रहे हैं तो व्रत में आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो देखिए, अगर आप व्रत धारण कर रहे हैं एकादशी का, तो फलाहार के द्वारा आप व्रत कर सकते हैं, कोई भी फल खा सकते हैं, जूस पी सकते हैं, फलों का रस, चाय, दूध, जो भी आप जलाहार या फलाहार में लेना चाहते हैं बिल्कुल लेकर खा सकते हैं। लेकिन नमक का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए एकादशी के व्रत में। कई भक्तों के प्रश्न आते हैं कि हमारा स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो क्या हम सेंधा नमक खा सकते हैं शाम के समय? देखिए, अगर आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो आप बिना व्रत किए सात्विक भोजन करके पूजा आराधना कर लीजिए, क्योंकि अगर आप सात्विक भोजन लेकर भी पूजा आराधना करते हैं तब भी भगवान श्री विष्णु की असीम कृपा आपको निश्चित ही प्राप्त होती है। लेकिन अगर आप एकादशी का व्रत धारण कर रहे हैं और उसमें आप नियम का पालन नहीं कर रहे हैं तो आपको दोष लगता है। और नमक का सेवन करना एकादशी व्रत के नियम के विरुद्ध है। शास्त्रों में वर्जित है कि आज के दिन आप किसी भी प्रकार के नमक का सेवन नहीं कर सकते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप व्रत धारण करें, आप बिना व्रत किए भी पूजा कर सकते हैं। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना कीजिए। व्रत करके नियम खंडित करके आप दोषी बने, इससे अच्छा है कि आप बिना व्रत किए भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करके असीम कृपा की प्राप्ति करें।
और अब बात करें एकादशी व्रत के पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में, तो देखिए एकादशी का पारण हमेशा द्वादशी तिथि में किया जाता है और द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 20 दिसंबर को सुबह दो बजकर बत्तीस मिनट पर और समाप्त होगी 21 दिसंबर को सुबह बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर। तो 19 दिसंबर को हम सफला एकादशी का व्रत कर रहे हैं और 20 दिसंबर को सफला एकादशी व्रत का पारण करेंगे, मतलब व्रत खोलेंगे। और 20 दिसंबर को सूर्योदय काल का समय रहेगा सुबह सात बजकर सात मिनट पर और पारण हमेशा हरिवासर की समाप्ति के बाद ही किया जाता है, तो हरिवासर की समाप्ति का समय रहेगा सुबह आठ बजकर पाँच मिनट पर। तो पारण हमें कब करना है? देखिए सफला एकादशी व्रत का पारण करने का जो शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त हो रहा है वो 20 दिसंबर को सुबह आठ बजकर पाँच मिनट से नौ बजकर सोलह मिनट तक का समय है। इसी शुभ मुहूर्त में आपको अपना व्रत खोलना है, व्रत का पारण करना है। लेकिन शास्त्रों के अनुसार जब हम एकादशी का व्रत करते हैं तो अपने पारण करने से पहले, व्रत खोलने से पहले किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर उसे भोजन कराना चाहिए, उसके बाद ही हमें अपना व्रत खोलना चाहिए। लेकिन मान लीजिए कि आप इतनी सुबह किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन नहीं करा पाते हैं, तब क्या करेंगे? देखिए ऐसी अवस्था में आप किसी ब्राह्मण के निमित्त भोजन की कच्ची सामग्री निकाल सकते हैं, जैसे कि आटा, दाल, सब्जियां, चावल, फल इत्यादि जो भी आप दान करना चाहते हैं वो सभी दान की सामग्री आप एक पात्र में रख दीजिए और जल का घेरा देकर संकल्प करके भगवान श्री हरि विष्णु से प्रार्थना कीजिए कि हे श्री हरि विष्णु, आप हमारा दान स्वीकार कीजिए और व्रत में पूजा पाठ में कोई भी भूल चूक हुई हो तो उसे क्षमा कीजिए। और हाँ, दक्षिणा के निमित्त तो कुछ पैसे ज़रूर रखने चाहिए जब हम दान करते हैं तो। और बहुत से भक्तों का प्रश्न होता है कि हमें किन किन चीज़ों का दान करना चाहिए, तो देखिए दान की कोई सीमा नहीं होती है, आप अपनी इच्छा के अनुसार कितनी भी संख्या में और किसी भी वस्तु का दान कर सकते हैं। और एकादशी के दिन तो दान करना महादान कहा गया है, तो आप ऐसे में चाहें तो अन्न का दान कर सकते हैं, अगर आपके पास सामर्थ्य हो आप भूमि का दान कर सकते हैं, गौ दान कर सकते हैं, स्वर्ण दान कर सकते हैं। मतलब ये पूरी तरह से भक्तों की शक्ति, सामर्थ्य और इच्छा पर निर्भर करता है। लेकिन जब आप दान करते हैं एक चीज़ का ध्यान रखिए, दान करने के बाद मन में अहंकार नहीं होना चाहिए, दान का घमंड नहीं होना चाहिए और दान करने के बाद दान की हुई वस्तु का पछतावा नहीं होना चाहिए। और हाँ, दान करने के बाद दान का बखान नहीं करना चाहिए, मतलब किसी से भी कभी भी अपने दान की चर्चा नहीं करनी चाहिए। अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तभी आपको आपके किए गए दान का फल मिलता है। अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखते हैं, मन में अहंकार रखते हैं या फिर आप दान की चर्चा करते हैं या फिर पछतावा करते हैं, तो आपके किए गए दान का आपको कोई भी फल प्राप्त नहीं होता है, इस बात का विश्वास रखिए। तो द्वादशी के दिन अपने पारण करने से पहले, अपना व्रत खोलने से पहले दान की सामग्री निकाल दीजिए, दक्षिणा के लिए कुछ पैसे उसमें रख दीजिए और उसके बाद शुभ मुहूर्त में आप अपना व्रत खोल लीजिए। और इसके बाद आप चाहें तो दान की सामग्री दिन में भी भिजवा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए कि शाम को सूर्यास्त होने से पहले आप दान की सामग्री यथास्थान भिजवा दीजिए, क्योंकि दान करने के बाद उस सामग्री को घर में बहुत समय तक रखने से दोष लगता है। तो ये है आज की वीडियो जिसमें दशमी से लेकर द्वादशी तक सफला एकादशी के संपूर्ण नियम और पूजा विधि के बारे में मैंने आपको जानकारी दी है।
आशा करती हूँ आपके लिए ये वीडियो उपयोगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए और सफला एकादशी व्रत से संबंधित अगर आपका कोई भी और प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, निश्चित ही मैं आपके सवालों के उत्तर दूंगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।